प्रेंड्स बच्चों की बड़ती उमर के हिसाब से उनके खाने पीने का बहुत खयाल रखने की जरुरत होती है सभी माबाप चाहते हैं उनका बच्चा सबसे जादा स्मार्ट और इंटेलिजन्ट बने इसके लिए बच्चों को बच्चपन से ही सही आहार देना बहुत जरूरी है सही डाइट से उनके शारीरिक और मानसिक विकास में मदद मिलती है हाला कि आजकल बच्चों को जंग फूरिया बाहर का खाना जादा पसंदाता है पिजा, बर्गर, पेश्ट्री, चॉकलिट और केक जैसी चीजों से ना सर्फ बच्चे की हेल्थ खराब होती है बलकि शारीरिक और मानसिक विकास पर भी असर पड़ता है इस तरह के बोजन से बच्चों की इम्म्यूनिटी भी काफी कमजोर होने लगती है आज इस वीडियो में मैं आपको बच्चों के सही विकास के लिए 10 सूपर फूट बता रही हूँ आप इन 10 चीजों को बच्चों के खाने में जरूर शामिल करें ये सूपर फूट विटामिन, मिनरल्स और एंटि आक्सिदेंट से भर पूर हैं जिससे बच्चे के सही विकास में मदद मिलती है आईए फ्रेंट्स जानते हैं उन सूपर फूट के बारे में लेकिन उससे पहले फ्रेंट्स अगर आपने मेरा चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजे इसे वीडियो को लाइक कीजिए और इसे एंड तक देखिएगा फ्रेंड सूपर फूट्स की लिस्ट में सबसे पहले शामिल है अंडा बच्चों की हेल्थ के लिए सभी पोशकतत्व जरूरी हैं आपको बच्चे को अंडा जरूर खिलाना चाहिए अंडा बच्चों की सही विकास में मदद करता है अंडे में हाई प्रोटीन, विटामिन B, विटामिन D, ओमेगा 3, फेस्टी एसिट और फॉलिक एसिड होता है जिससे बच्चे के मांसिक विकास में मदद मिलती है अंडा खाने से दिमाग तेज और कारेशमता वड़ती है इसलिए अंडे को complete food कहा जाता है बच्चे को बच्चपन से सिर्फ दूद दिया जाता है बच्चे के लिए 6 माईने तक दूद ही संपून वोजन माना जाता है बच्चो के सही विकास के लिए दूद बहुत जरूरी है दूद से शरील को भरपूर कैल्शियम और विटामिन्स मिलते है दूद में फॉस्फोरस और कैल्शियम होता है जो हड़ी, नाखुनों और दाथ को स्वस्त रखने में मदद करता है दूद में विटामिन धी भी पाया जाता है बच्चो के स्वास्ते के लिए दूद को कम्प्लीट भोजन माना जाता है बच्चो के विकास के लिए ड्राइफरूट्स बहुत जरूरी है बच्चो को रोज, बादाम, काजू, अंजीर और अक्रोट खिलाने चाहिए बादाम और अक्रोट बच्चे के दिमाग के विकास में मदद करते हैं बादाम और अक्रोट या दूसरे ड्राइफरूट्स खाने से बच्चो को एनरजी मिलती है नेक्स्ट है फ्रेंड्स केला, बच्चों को केला बहुत ही ज़ादा पसंद आता है, इससे बढ़ते बच्चों के विकास में मदद मिलती है, केला खाने से शरीड को विटामिन B6, विटामिन C, विटामिन A, मेगनेशियम, पोटाशियम, फाइबर मिलते हैं केले में गुलुकोस होता है, जिससे बच्चों को तुरंट एनरजी मिलती है, नेक्स्ट है फ्रेंड्स, फल और सबजियां, बच्चों को बच्पन से ही फल और सबजियां खूब खानी चाहिए, फल और सबजियों से संपून विकास में मदद मिलती है, फल और सबजियों में बेरीज खाना खूब पसंद होता है आप डाइट में बेरीज जरूर शामिल कीजिए आप बच्चों को ब्लू बेरीज, स्ट्रॉबेरी और रस्बेरी दे सकते हैं इससे शरी को भरपूर एंटियोक्सिडेंट मिलते हैं बेरीज, पोटैशियम, विटामिन सी, फाइबर्स औ और काबोहाइडरेट से भरपूर मात्रा में रिच होती हैं बेरीज खाने से दिमाग और शारीरिक विकास में मदद मिलती है नेक्स्ट है फ्रेंड स्ट्रॉट पटैटो बच्चों को शकरकंद खाना खूब पसंद होता है आपको बच्चों की डाइट में जरूर शामिल क करना चाहिए स्ट्रॉट पटैटो से फाइबर क्यालशियम और विटामिन मिलता है इसे खाने से बच्चों को तुरंट एनरजी मिलती है आप शकरकंद को फ्राय करके या उबालकर बच्चों को दे सकते हैं नेक्स्ट है फ्रेंड्स देसी घी बच्चों के दिमागी विका अच्छा रहता है यह खाने से हडिया भी मजबूत बनती है नेक्स्ट है फ्रेंड्स दही बच्चे शुरुआत से ही धही जरूर खाने चाहिए दही खाने से इम्म्यून सिस्टम मजबूत बनता है धही में एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं जिससे पेट से जुड़ी काफी पसंद होता है ओट्स खाने से बच्चों को तुरंद एनर्जी मिलती है ओट्स के कई कई दूसरे भी फायते हैं इसलिए बच्चों के अहार में ओट्स भी शरूर शामिल करना चाहिए आई हो फ्रेंड्स आपको इन्फोर्मेशन अच्छी लोगा